नमस्कार श्वागत आपका सीन्यूस भारत में मैं हूँ आपके साथ जोती श्रवास्तव मोधी 3.0 के कारेकाल का पहला बजट कल वित्तमंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में पेश किया जिसमें वित्तमंत्री ने कई घोशनाई की आमादनी से लेकर युवाओं तक का इस बजट में खासा ध्यान रखा गया इसी के तहट वित्तमंत्री निर्मला सीतारमण ने शिक्षा और युवाओं के लिए कई बड़ी घोशनाई की है अपने बजट भाशन में उन्होंने नौकरियों और स्किल से जुड़ी 5 PM पैकेज स्कीम का जिक्र किया है इसमें कैसी स्कीम भी थी जुसमें युवाओं को स्किल से जोडने के लिए 1000 इंडस्ट्रियल प्रेनिंग इंस्टिटूट अपग्रेट किया जाने की बात कही गई है जी हाँ हर साल 25,000 स्टूडेंट्स को स्किलिंग लों का फाइदा मिलने और 5 साल के अंदर 1 करूर युवाओं को स्किल के जाने क्या जिक्र किया गया है साथी इंटरंशिप के दोरान स्टूडेंट्स को 5,000 रुपे हर महीने स्टाइपेंड दिये जाएंगे ऐसे में हर युवा ये जानना चाहता है कि कौन-कौन इस स्कीम का फाइदा उठा सकता है और कैसे तो आएए जानते हैं मोधी सरकार अपने पहले बजट में युवाओं के लिए बड़ी सौगात लेकर आई है और खासकर उन युवाओं के लिए जो बेरोजगार है जी हाँ नए बजट के अनुसार अब 500 टॉप कंपनियों में एक करूर युवाओं को इंटर्नशिप दी जाएगी इंटर्नशिप के दोरान स्टूडेंस को 5000 रुपे हर मही ने स्टाइपेंड दिये जाएंगे लेकिन हर युवा के मन में सवाल है कि हर महा स्टाइपेंड के तौर पर 5000 रुपे किसे मिलेंगे इस पर वित्त मंत्री निर्मला सीता रमन का कहना है ये स्कीम प्रुधान मंत्री पैकेज का हिस्सा है हमारी सरकार एक ऐसी स्कीम लांच करेगी जो 500 टॉप कंपनियों में एक करोड भारती युवाओं को इंटर्नशिप कराएगी ऐसा 5 साल के लिए किया जाएगा ये युवा 12 महीनों तक वहां के माहौल में रहकर अनुभव को बढ़ाएंगे और खुद को भविश्य के लिए तयार करेंगे इन्हें हर महीने में 5000 रुपे इंटर्नशिप अलाउंस के तौर पर दिये जाएगे इसके अलावा 6000 रुपे भी वन टाइम असेस्टेंस अलाउंस भी दिये जाएगे इसका फाइदा उन स्टूरेंट्स को मिलेगा जो पढ़ाई के दौरान या पढ़ाई खत्म करने के बाद इंटर्नशिप करके किसी फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं इसके लिए उनकी उम्र 21 से 24 साल के बीच होनी चाहिए इसके लिए उन्हें मौका मिलेगा जिने अब तक नौकरी नहीं मिली है और ना ही फोल टाइम पढ़ाई कर रहे हैं इतना ही नहीं ट्रेनिंग में होने वाला खर्च कंपनी उठाएगी इसके लावा इंटर्णशिप कोस्ट का 10 फीसदी हिस्सा कंपनी के सियसार फंड से लिया जाएगा जाहिर है देश में बेरोजगारी की दर तेजी से बड़ी है आलम ये है कि 5,000 आवेदन के लिए 20-25 लाक युवा अपलाई करते हैं लाको युवाओं के पास डिग्री और योगिता होने के बाद भी वो बेरोजगार हैं जो देश के भवश्य के लिए चिंता का विशह है यही कारण है कि विपक्ष भी सरकार को इस मुद्दे पर जम कर खेड़ता है इसका असर बीते लोकसभा चुनाव में भी देखने को मिला इसलिए सरकार ने बेरोजगारी को देखते हुए यह खास घोशना की है इस पहल से कहीं न कहीं बेरोजगारी की दरों में गिरावट आएगी फिलाल इस खास रपोर्ट में बसितना ही देश तुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे हैं सी नूस भारत